अनाथ बच्चा जो बना 22 लाग करोड की कमपनी का मालिक दोस्तों जब इनसान का पेट खाली होता है तो अच्छे अच्चों की नियत बगड़ जाती है चूरी टकेती से लिका लूट पार्ट जैसे कई सारे कामों में लोग अपनी पूरी जिन्दगी बरबाद कर देते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कीच़ड में खिलने वाले कमल की तरह होते हैं आस-पास के माहल से कोई फरक नी पड़ता वो तो बस बड़ी ही खुबसूरती से अपने काम में लगे रहे थे और आज हम आपको जिस शक्स की कहानी सुनाने जा रहे हैं वो तो कमल से भी जादा खिला हुआ है हमारा मतलब है उसकी दौलत और शोहरत के आखे बड़े-बड़े लोग भी छोटी नजर आते हैं और एक अनाथ बच्चा जो अगर चाहता तो गरीबी की मार्ज हिलते हुए कमजोर बढ़ सकता था लेकिन उसने मेहनत की और 22 लाग करोड की कमपनी खड़ी कर दी दोस्तों हम जिस कमपनी की बात कर रहे हैं वो है लोई विटों जो की पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा ब्रैंड बन गया है आज लोग इस ब्रैंड के कपड़े, पर्सों, जूते वगएरा खरीदने के लिए पागल हो रहे हैं जिनकी कीमते हैं हजारों में शुरू होती हैं और करोणों तक पहुंचती हैं लेकिन क्या आपको मालूम है कि इतनी बड़ी कमपनी खड़ी करने वाले शक्स के पास बच्पन में अपना सर ढखने के लिए छट तक नहीं थी अरे छट तो जोड़िये उसे ढख से दो वक्त की रोटी तक नसीब नहीं होती थी जिस गरीबी में इनसान अपने जिन्दा रहनी के उम्मी छोड़ देता है उसी गरीबी से निकल कर कोई बंदा इतनी बड़ी कमपनी खड़ी करते ये अपने आप में किसी करिश्में से कम नहीं और ये करिश्में शुरू होता है चार अगस्त 1821 से जब फ्रांस में रहने वाले गरी परिवार में एक लड़के का जन्म होता है जिसका नाम लुई बिटों रखा जाता है इनके पिता एक केजान थे और मा टोपियां बनाने का काम करती थी जिस दोर में इनका जन्म होगा उस समय फ्रांस में काफी लड़ाई दंगे चलते थे जिसके वज़े से फ्रांस की आधिय से जाधा जन संक्या घाटे में चली गई और लोगों को आर्थिक मंदी का सामना क करना पड़ा घर की आर्थि इस्तिती ठीक करने के लिए लूई को अपने पिता के साथ खेती वाड़ी में काम करना पड़ा कियोंके माता पिता की कमाई पूरी नहीं पड़ रही थी पर ये तो बस शुरुआ थी थी जैसे इनकी उम्र 10 साल के हुई वैसे इनकी मां का धिहा जिसके बाद इनके पिता ने दूसरी शादी कर लिए और लूई को सौतेली मा मिल गई जो इन्हें बिलकुल भी पसंद नहीं करती थी ना ही खाने को देती थी और ना ही चैन से रहनी देती थी लेकिन लूई शान्त रहकर सबको सहते रहे पर जब से यह हालात तो इसे कोई काम करना था क्योंकि इन्हें बहुत अच्छी तरह मालूम था कि अगर जुनगी में कुछ हासल करना है तो कुछ बड़ा बनना है उसके लिए पैसा होना जरूरी है लेकिन इस चोटी से उम्र में बिना पढ़ाई लिखाई कि लूई को आफिस वाली जॉब तो मिलनी स करना नहीं दूगती था इसलिए इन्होंनी का लाकार और वकारिगर के साथ काम करना श्रू कर दिया जिनके साथ यूब पेट भर के खाना जरूरू जाता था और लोई का मकसद कीवल अपना पेट भणा नहीं था बलकि नई इसन पसकी बदीज पðपने होंनल कर गरीब ही में जी रहे थे अपनी शरीर पर ओड़े जाने वाली चादर को ही अपना घर समझ कर सो रहे थे उन दिनों फ्रांस में इंडस्ट्रियल रिवलुशन चल रहा था लेकिन ट्रेन के अंदर सामान ले जाने में दिक्कत हो रही थी लोगों को जाहिर सी बात है अगर पथर तक हर तरह की चीज़ों को ये कोई भी आकार दी सकते थे तलाश थी तो सिर्फ वसेर्फ मौके की और मॉंशर मार्शल इनकी जिन्दगी में बहुत बड़ा मौका बन कर आई जिन्नोंने लोई को अपनी दुखान में कारीगर के तौप नौकरी दे दी इस नौकरी मे पर्सनल बॉक्स में का बना लिया जहां ये महरानी के लिए अपने हाथों से बॉक्स बना कर तयार करते थे लगभई एक साल तक महरानी के लिए काम करने के बाद इन्होंने अपनी खुद की दुकान कोलने का फैसला किया और यहीं से शुरूआ थोई लूई विटों की उस इन पर कंपनी ने एक तरकीब सुची जिसके बाद इन लोगोंने लेदर की जगहें कैन्वस का इस्तिमाल करना शुरू कर दिया जो लेदर के मुकाबले सस्ता सुन्दर टिकाओ था साथ ही साथ वाटरप्रूफ और हलका भी था इनका आइडिया काम करके और मार्केट में बॉक्स की टिमांड इसे बढ़ने लगी यूँकि इसका लुक भी बहुत ही शानदार था दोस्तों लुई के एक आइडिया ने पूरी इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया और फिर इन्होंने बॉक्स से आगे बढ़कर हैंडबग बनाने की सूची क्योंकि उस वक्त हाथ के साथ स्टाइल भी चाहिए और जाहिर सी बात थे इनके बैग कैनवस के होते थे इसलिए ये उनके ऊपर कुछ भी बना सकते थे फिर क्या था इनके इस आइडिया ने धीरे धीरे हैंडबग के ब्रती लोगों की सोच बदल कर रख दिया और नतीज़ा आप देखी सकते है क्योंकि इससे पहले वैक्स में लॉक नहीं होते थे जिससे कोई भी बैक को खोल सकता था लेकिन अगर बैक के अंदर लॉक लगा दिया जाए तो लोग उसे जरूर खरी देंगे वहा भी जॉच का आइडिया काम कर गया लॉक वाले बैक तो इससे बिकने लगे सब कुछ अ तंग जगे में रहना पड़ता था जहां ना तो धंग से खाना मिलता और ना ही रहने के लिए धंगी जगे लंबे समय तक मुश्कलें जेलने के बाद जब जंग खत्म हुई तो यह अपनी परिवार के साथ वापस अपनी घर आ गए लेकिन तब तक इनका सारा सामान चूर लेकिन धीरे-धीरे हाला सुधनने लगे जैसी चीज़ें ठीक होने लगी मौके पर चौका मारते लोई ने अपने काम को और भी बड़े लेवल पर बनाने का सूचा और यह टेकनोलोजी का इस्तिमाल करने लगे जिसकी मदद से अपने बैक पर प्रिंट करते थे और ऐसा क लंदन में इनों ने खोली और धीरे-धीरे पूरे दुनिया में अपना विस्तार करने लगे इनका काम बहुत ही प्रीमियम क्याल्टी का रहता था इसलिए किसी भी साधाहन इनसान के लिए इनके प्रॉक्स खरीदना आसान नहीं था परन्तों इनों ने कभी भी अपने प् पसंद बनाने के लिए इन्हों ने केटलोग बनाना भी शुरू कर दिया पर उसी वक्ति इनकी मौत होगे जिसकी वज़या भी तक पता नहीं चली और अपने पिता के गुजरने के बाद जौज नहीं पूरी कंपनी की बागडोर समाली आज लोगों का सबसे ज़्यादा प सब्सक्राइब जरू करें देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही हैं जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें दोनों देखिएगा बहुत अच्छी वीडियो बनिये